मैं उसेन सुल्तान रन्बू मीनियूज में आपका स्वागत करता हूँ इस वक्त मौझूद है भगा सिंग चौक जो संजेनगर का इलाका है वहां मौझूद है आपको बता दे कि अभी दो दिन से यहां शहर में बारिश हो रही है और इस बारिश के दोरान अभी से शहर में गटर नाले भरने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है आपको बता दे के यह संजेनगर का इलाका है जो भगा सिंग चौक कहलाता है यह यहां पर आप देख सकते हैं किस तरीके से यहां पर कच्रा जमा हुआ है और यहां पर यह पुरा गटर भर गया है और इसके जो आपको यह फास बात ये बता दे के यह जो रसता ऊपर की तरफ जाता है भगा सिंग चौक का यह अभी हभी कॉंक्रे करन किया जा रहा है इस जो रास्ते को उपर उठा दिया गया है और आपको बता दे के यह पहले से ही यह नीचे बना हुआ है आपको दिखा दे के 6 से 8 इंच यह उपर उठा के बनाया गया है और जिसकी वज़े से यह अभी थोड़ी सी दो दिन की बारिश वी थी उस बारिश पुर्व नगर सिवक है सुधीर भगस से बात की कि इससे पहले भी जब यह काम यहां पे शुरू हुआ था तो उन्होंने आंदोलन किया था इस्ताने लोगों के साथ में और आज भी वह यहां पे जो यहां के इंजिनियर है यहां के कांट्रेक्टर है वह भी मौझूद है उनसे भी बात चीछ चल दी कि यहां पर पानी क्यूं रुख रहा है क्यूं जमा हो रहा है और इस रोड को उपर करनी की क्या ज़रूरत मैसूस हो रही है इन सारी बातों पर हम बात करते सुधिर बगस से कि उनका इसको लेकर उनका क्या कहना है आपने बताया कि जब यह रोड बंद रहा था तभी लोगों ने इत्रा जाता है था हलाकि यह रस्ता बनाना नहीं चाहिए था अगर बनाना भी चाहिए था तो उसको खोट करके बनाना चाहिए था आज की तारिक में यह 8 इंच इसको उपर चड़ा दिया है उसके वाज़े से सभी दुकान में और यह चीज मैंने में मैंने में जब यह बंद रहा था सभी मैंने इतला कि थी और यहां पर एक बहुत बड़ा अंदोलन भी वह था जिसको आपको आपी लोगों ने कवर किया था कि इसमें सौशी से पानी जाएगा आ इनगर के पानी करें जो नुकसान हुआ है उसकी जिम्मेदार कौन है कि यहां के जो लोग है जो कही सालों से रहे उनको पता होता है ना कि यहां पर क्या करना चाहिए आप ज़रा उनसे पूछा करिए सिर्फ हमको करना है यह उक्त बंद कर यह जो पाच्छे साल में यहां यहां पर जो करना है मैं कुछ दिनों पहले उस चाहिए के दर भी देखा था कि जबर्दस्ति जिसका जो स्लोप नहीं है उस लोग अपना चेंबर डाल रहे थे एक जो नैचुरल फ्लो है उसको आप देख सकते हो यह पाड़ी लागा कि आप कितना भी करो गटर से पानी नहीं जाएगा आप कुछ भी कर लो पानी रोड़ पे से आया यहां के जो बिल्डिंग से उसका जो फ्लो होता है पानी का वह रोड़ पे से जाता है रोड़ पे से जाके वह इसकी दो वज़ा सकती एक तो साफ सफाई नहीं की और जो बार पैसे कमाने के लिए संजयनगर के उपर माते पर मारा गया है इसके निचे का चार कदम पुराना रोड है वह इससे बहतरीन है उसको क्यों कहा हिलाया गया आप देख सकते हो अभी है करें ने उसका शिर्क जो अभी होगी जो पहले की सुस्प्राइम बड़क के 3-5 अम semester अभ आट उसके बंड़ने यह और दूस्ट आरो और रश्टाटा अदेशे हो सब्सके इसको ओना जूकरने ने यह ऐं पता घोड़ जे नीचे आमको करना है है यहां पर आजड़ी दुकान से हम्कों यह रोड करनाव अब जब बनाने के लिए गहे रहेंगे व लोग ने उसे अंदर भश्यां रखेते हैं वह निकाले के नहीं निकाली नहीं निकाली या कुछ और चीज फसी हुई है लेकिन मसला यह होने के बावजुद भी जो रोड़ पर पानी आता है जो बारिश है वही मसला है क्योंकि आजू-वाजू में बिल्डिंग्स है आगे पहाड जो स्लोप से बारिश और अभी का पूरा अंतर फरक आगया आप मेरे साथ अगर चार कदम आगे चलते रहेंगे तो मैं आपको पुराना रस्ता दिखाने को तैयार हूँ आप आईए आप देख सकते हो अगर इसको बनाना भी था कहीं पी आपको लाइन तुटा हुआ कहीं पी नहीं दिखाई देरा आपके इससे खराब रस्ते मुम्रा के अंदर और कही जगे पर है इससे खराब रस्ते समझें लेकिन फिर भी इसको बनाने की जरूरत क्या नौबत आ गई और अगर यह रस्ता यहां पर यह रोग दिया गया देखो आप देख सकते हो इसके हाइड देखो अब वह गाड़ी गई है अगर यह नहीं हो आधा तो आज इनके घर में पहले मिश too अगर वह रस्ता अगर यह लोग ने रोका नहीं होता तो शयदा आज ने और दूख अप इसका नहीं जता रूद नहbedingt आज और मेरे बात है इसने मा आया बहन खाना बनाती तो पुछती है कि आज रिखा बनाओ टो वैसे यहां कि फूरसत नहीं से प्रतिनित कर चुछा हूं लोगों का हमने लोगों से पूछा गया है और उसके बाद जो जीस काम की गई है हम जब रोड बनाये थे तो पीस फूटका सा लेकिन जब लोगों ने हम से मिटिंग की तो हमने उसको 25 फूटका किया है इसका मतलब दोनों ने कहीं तो भी समझदारी दिखाई अभी महा पर क्या हो रहा ह पूरा नाले से नहीं जाता है कहीं कुछ भी कर लो आप नाले से नहीं जाता है जगा कम है और यह पाहड़ी इलाका है थोड़ा हमको समझना चाहिए जब समतल जगा होती है और पाहड़ी इलाका होता है तो पानी नाले में जाता है यह पाहड़ी इलाका है रस्ते से ही पा